IPL 2020 सीजन में बेहतरीन प्रदर्शन करने वाली दिल्ली कैपिटल्स को एक और बड़ा झटका लगा है। टीम के सबसे सीनियर तेज गेंदबाज माने जाने वाले इशांत शर्मा चोटिल होने के कारण आईपीएल के पूरे सीजन से बाहर हो गए हैं। इससे पहले उंगली में चोलत के चलते अमित मिश्रा भी बाहर हो गए थे। दिल्ली कैपिटल्स ने प्रेस रिलीज में बयान देते हुए कहा, दिल्ली कैपिटल्स के तेज गेंदबाज इशांत शर्मा को 7 अक्टूबर को ट्रेनिंग सेशन के दौरान बाएं रिबकेज में दर्द उठा था, जिसके बाद जारी जांच के दौरान पता चला कि उनके अंदरूनी चोट लगी है, जिसके चलते वो अब टूर्नामेंट से बाहर हो गए हैं। बता दें कि टीम इंडिया के लिए उन्होंने सत्तानवे टेस्ट मैचों में दो सौ सत्तानवे विकेट और 80 वनडे मैचों में 115 विकेट ले चुके हैं। ईशांत बराबर इंजरी के चलते टीम से अंदर बाहर होते रहे हैं। इस साल जनवरी में टखने में चोट के चलते वो करीब एक महीने तक टीम से बाहर रहे थे। इसके बाद न्यूजीलैंड के खिलाफ टेस्ट सीरीज के दौरान वो फिर से टखने को घायल कर बैठे। वहीं उनके आईपीएल करियर की बात करें तो वो नब्बे मैचों में इकहत्तर विकेट ले चुके हैं। अब ऐसे में उनका ऑस्ट्रेलिया दौरे पर भी जाना मुश्किल लग रहा है।